सट्ट्रों काल में हामरी तवर दी ते जास पंजाबी देखन वाले सारी दर्शकांदा स्वागत साधी खास सते विलक्ष्ण शोप बोल्धा देविच इस प्रोग्राम दे विच हर बार असी के नमे विशे दी गल कर देया है ते पंजाब दे लोग की कहेंदे ने हो तानू जानू करवाने है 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 हैश्टेग मीटू मोहिम और तान दी महलावां दी अवाज बांड रही है ते मरदां दे गले दी हड़ी बांड रही है मोहिम इन्हों लेके हुन तक बड़ी सारे जड़े नाम है चाहे कहा दिया बॉलीवूर्ड दे स्यासादाना दे नाम जड़ेया ओ इथे तक विच आ चुके है पंजाब तो लेके केंदर तक दे मंत्रियां दी कुरसी जड़ी है और खत्रे दे विच इस मोहिम ने पा दिती है है हैश्टेग मीटू मोहिम जड़ी है ओ जिना ओरतां दिनाल जिनसी शोशन दिया कटनावा हो याने हरास्मेंट होई है चाहे हो मामले किने भी पुराने होन पांच साल दास साल ओ औरतां इस मोहिम दे जरिये अगे आके अपने नाल हुई हडबीती जड़िया ओ बयान का रही है पर एक वड़ा सवाल बने होया है कि आखिरकार है हैश्टेग मीटू मोहिम औरतां दिली सहारा है या फिर अपनी रंजिश कड़न दा बहुत जरूरी हो जांदा है साशिकाल की नाम है गरिमा एजड़ा गरम-गरम मीटू दा मुद्धा एचाया पर आए तुसी अवेर होगे सब तो पहला हैश्टेग मीटू मोहिम नो बिंगा गल तुसी किस तरह देख देओ मेरा पस्पेक्टिव बहुत पॉसिटिव है अपनी बात को रख पारे हैं सामने और क्योंकि बहुत सालों से बात को छुपाया जाता है सिको सेक्चिल हरास्में फेस कर रहा है कोई सोचल मीडिया पर अभ्यूस तो वो चुप रहाता है तो यह मीडू की तरफ से अनोरा सामने लिए ऑग..? पॉजिटिव फीडबाक अकसर देख दिया कि विमन दे नाल जड़ा हरास्मेंट दाये मामले कोई अजदा निया बहुत पुराने टाइम तो यह चली आ रहे है सु की लगद है कि हैश्टाग मीटू मुहिम दे नाल जड़िया और तांगे आ रही है इनने साल ता को चुप क्यों रही है कि सिर्फ वो किसे प्लाटफॉर्म दे ही वेट कर रही है वेट काम कर रही है इसलाइक अगर आपको काम कर रहे है आपको डिख और दो लोग और वही काम करेंगे तोो आपको काम कर लोग स्कुराइब lij कहीं नहीं स्ट्रेंथ में लाकिंग हो जाती है मेरे साब से जब लोगों को दिखा कि एक एजियर तरीका है अपनी बात को रखने का और कहीं लोग आपको नहीं जज़ करेंगे कितने रेप होते जो अभी भी एफायर नहीं दर्ज होता है उनका गाइस रीजन क्या उसके अभी नहीं तो कब बोलेगे हमेशा पर पॉजिटिव लने हैं कि सोशल मीडिया आजकल बहुत अपडेट राख़दा है सानू टेलिविजन तो नहीं जादा से सोशल मीडिया तेक्टिव रहने हैं पर की लगदा है हंड़र परसेंट सोशल मीडिया दो पर जिने केसे सा सा रहे ही जड़े जैनूर होनगे या मान देओ कि तुसी दो परसेंट एदा मिस्यूज भी हो रहा है मैं कहूंगी देखो 99% केसे स्ट्रू है क्योंकि इतने फैक्स बाहर आ रहे और प्लस देखो ऐसा रही है कि कोई भी चीज उसको प्रो और कॉन दोनों होता है राइट तो अगर कॉंस में देखा चाहिए तो नेगेटिव है यह कहीं ना कहीं पे लोग अपना ग्राजस निकालने के लिए की बोल दे की ठीक है मतलब बस पॉइंटें पॉइंट आउट तो इस इस केस में अगर आपको लग रहा है कि यह चीज गलत है आस पर प्रूफ फैक्ट कोट बैठे सारी चीजें हो अगर फैक्स आएंगे हमारे हाथ में तो हम क्यों नहीं उसके अगेंस काम करें और नहीं होंगे तो आटोमेटिक लिए जो जूटा है वो अपने आपी पकड़ा जाएगा बिल्कुल बेना ने दोनों पासे यहां दी दोना पहलूं दी गाल कीती है क जड़ी है शायद किते कले हुने डर तों अपनी आवाज नहीं बुलंद कार पारियां सी इस करके कि कली आवाज नो हमेश्या ही सादे समाऑच देवे धबा धिता जांदर है वोला नो जड़ा है हौंसला मिले है इस करके जड़िहां बहुत पुराने इनने साला तो मामले दबे पैसी वो भी सामने ओन लगने पर हाँ एवी गल जरूर है कि किते ना किते इस मुहिम दी आर्ड देविच कई लोग जड़ा इदा मिस्यूज करके वी ओ जड़ा फाइदा चोकरे ने की नाम है प्रिया तुसी हैश्टाइग मीटू मुहिम नों किस तरह देख देख दे करते हैं और इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है अगर उन्हें कुछ नहीं हुआ है अपनी प्रॉब्लम शेयर करके तो उनकी भी एसर नियों को हो सकता है जो विक्टिम है उसे जस्टिस मिल जाए बट इसका नेगेटिव यह भी हो सकता है कि अक्चुली कुछ केस हैं मैं कहूंगी जहां पर लोग गलात इलजाम भी लगा देते हैं बट वो इतने ज्यादा मेंजर अभी नहीं हुए हैं अभी तक बट माक्सिमम जितने भी केसे से मुझे लगता है वो ट्रू ही है क्योंकि जितनी भी अभी तक सर्च चल रहे हैं उन पर केसे होते हैं कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं इसके लोग यूज करते भी हैं या अपनी ग्रजस निकालने के लिए बट हमेशा ऐसा नहीं होता है माक्सिमम टाइम यह एक तरीके से लड़कियों के लिए कि वो अपनी प्रॉब्लम शेर कर पा रहे हैं बेना किसी डर के असी कि सियासत दान ते बॉलिवुड दे या जिनने वी नामी लोग ने अपनी पावर्दा इस्तमाल करके लोका दी आवाजनों महलावानों दोबाना चौन देने या फिर चीजां अपसी कंसेंट देनाल हुई हैं ते होन जड़ा है और उननों गलत तरीके पेश किता जा रहे ह कि I guess media एक बहुत ही powerful medium है किसी भी case को एक नए पहचान देने का तो अगर कोई case मीडिया में आ जाता है तो definitely जो powerful politicians है या बहुत बड़े-बड़े Bollywood stars है उनके लिए भी कही न कहीं एक डर हो ही जाता है क्योंकि ये बात फिर सब लोगों को पता चल जाती है सिफ आपस में ही जो कर रहा है तो definitely सबके लिए ये बहुत ही अच्छी बात है कि जब media involved हो जाती है किसी भी case में तो उस case का almost all वो ना काफी हद तक वो हो जाता है कि होई जाएगी क्योंकि सभी लोग फिर उस case को वैसे ही देखते हैं तो पुलिस वालों पर भी फिर प्रेशर पड़ता है कि कि उन्हें सही तरीके से जाज करनी है अगर public protest हो जाता है क्योंकि media के through awareness फैल जाती है इस वाज़े से की नाम है अंचली अंचली हैश्ट्रेग me too मुहिम सहारा या हत्यार इत्स लाइक जैसे मैंने अपको पहले ही बोला था यह तो person पर डिपेंड करता है कि वो जो अपने अंदर की जो बात जो बहुत दिन तक रखी और दूसरों तर शेर नहीं कर पा रहे है वो एक platform पर लाके रख रहे है होते हैं कुछ लोग ऐसे जिन्हें एक platform चाहिए होता है हो सकता है कोई उसे एक अपने help के तरह यूस कर रहा है और कोई उसे एक opportunity के तरह यूस कर रहा है तो अपने परसेप्शन से जो जैसा सोचेगा और जो जिस पर बिलीफ करता है वो उसी तरह चलेगा अगे तो वही जैसे मैंने यह बोला उसी टाइप से मीटू मेरे ले मैं सोचते हूँ कि हाई इस अगूड प्लाफॉर्म जैसे विमेंस है अगर वो अभी बता रही है तो यह जो बात है उनके बहुत जहन में बहुत दिनों से अंदर होगी और यह कहीं एंदर गिल्ट होगी कि मैं कहीं शेयर करूँ किसी ते तो शेयर करूँ और अगर वो मेटू के ज़रे तो इसका मतलब यह कि वो अपने रिलेटिव से या तो किसी शेयर नही कर पाई तो यह हमें अपने परसंटे फामिली में ध्यान देना चाहिए और अगर वो हमसे पहले शेयर नहीं कर रहे हैं यह यूजिंग इस थाइप लाइक मीटू कैमपेइन तो लाइक हाँ प्लाटफॉर्म है बट अब इसमें फामिली इन्वार्ट फामिली सपोर्ट भी उतनी ही जरूर अगर वो डिसकस करते तो आज मीटू कैमपन क्यों होता अगर लड़कें अपने या जितने भी विमन अपने फामिली में फ्रेंड से होती तो यह चीज उसी टाइम सौल्व हो जाती पर वो नहीं बता पाई क्यों नहीं बता पाई वो उनके कुछ बिलीव जोंगे कोई शा उन्हें यह शेर करना था उन्हें कोई सारा चाहिए था तो तो यह टेकिंग हाँ यह टेकिंग मीटू कामपेंग अज लाइक सपोर्ट देर दाट्स वाइब तो कुडियां देना लगालबात कीती इना दा तुसी जानेयां पॉंट आफ की व्यू की मीटू मुहिम नू ले कि वो शायद अपनी गाल नहीं राख पाईयां पर क्योंकि हुन हैश्टाइग मीटू मुहिम दा उन्हें नू साहारा मिले आए ओदे जरीये वो अपनी गाल चडिया ओगे राख रही है नोजवाना दिनाल गाल बात करांगे कि ओकी सोच देने हैश्टाइग मीटू मुहि जब ब्रेक देली ब्रेक तो बादिक फर फिर तो अड़ा स्वागे ते पंजाब बोल्दा देवेच ते पंजाब बोल्दा देवेच आज गाल चाल रही है ओस मुहिम दी जिसने पूरी देश देवेच महलावा नू जिते सपोर्ट सिस्टम में एक प्रवाइड कार देता होते ही मर्दा नू पाज़ना पादितिया ने एक गले दी हड़ी भी बन गया है स्यासत दाना सने कई बॉलीवोड दिगजन देली हैस्टाग मीटू मुहिम देबारे कुडियां की सोच दिया ने इना देनाल गालबात करके जान दिया की नाम है मेरा नाम विपाशा है कैम्पेइन के थ्रू ही भोहत सारी लड़किया जो मतलब बोल नहीं पारी थी बट इस कैम्पेइन के थ्रू वह अपने आपको फ्री महसूस कर रही है कि हम एक सोचल मीडिया के थ्रू हम अपनी आवाज रेस कर सकते हैं पहले अगर यह नहीं होता अगर मीटू नहीं होता एक आदमी स्टेप उठाता है तो बाकी लड़किया भी स्टेप्स उठाती है तो यह वैसा वाला है कि एक लड़की ने बोला तो बाकियों को भी कॉन्फिटेंस मिल गया अपनी वॉइस रेस करने का इदत नहीं लगदा कि मीटू मुहिंदा कितना किते मिस्यूज भी किता जा रहा है अपनी रंजिश कड़न दिली अपने ग्रजिश कड़न दिली मीटू का हो सकता है आम नाट शूर बट इसका मिस्यूज हो सकता है मुझे ऐसा लगता है मिस्यूज हो सकता है बिकॉस एक का कि नाम है शुरुती शुरुती मेटू मुहिम देविच्छ इसी देखिया बहुत सरे केसे चड़े बहुत पुराने हैं कई केसे दस साल पुराने ही या कई केसे बारा साल पुराने ही तो कि लग दे कि अज तक उना फिमिल्स ने आपनी वाइस रेस क्यों नहीं की ती कि कि नू नहीं पर जा के सीटे कि करत चाहराषने ही तो किस लya की अचे तुक में थे कंपें लॉमर्स से क्टी सत क्टी डिया त報 अ कि व्मेन कुल्स अधरु एधियों का ट望त डियाद प्रत轩 इस पर टूलिवां में तनुष्री दत्ता और लेडीज तो इस वाइड इस कैंपें इनिशिएटेट बाइडी गुमें नाओ तनुष्री आख चाल कि महिम जड़ी एंटजार एक लोका नो सिगा कि शायद जड़ा और अज़ता अपनी आवाज़ें ने चाहपाने कि कल्या हुं देया समाज दे डरतों यह फर की लोग सोचन के करके एक बंदा जड़ाया एक फिमिल अपनी आवाज ने जोग दी पर क्योंकि हुन जड़ाय है हैस्ट्राइग मुटी मुहिंदे जरीए बहुत सारे लोग अगए आरे ने जिना ने कदी अपनी आवाज नहीं चुकिसी ओवी जड़ाय चाकरे ने पर जिसे गाल की ती तनु यह तो human tendency when something comes up they are they might be used for their own grudges and they might be used for their own self-satisfaction so there is this thing that when something comes up you might use it for your own good and you might use it for the betterment of the society so you think we should appreciate this yeah we should appreciate this की नाम है विज्यानी विज्यानी थोनु की लगदा है कि hashtag me too muhim de naal चेने वी केसे आरे ने सारे ही जड़े या उप्योर ने अब actually यह start way तो कुछ real हो सकते हैं कुछ unrealistic भी हो सकते हैं there can be certain stories for publicity whereas there can be stories which are real which really want to come up and talk for their justice otherwise there can be stories which are just there for getting yeah for opportunities for getting in front of the media for getting a name that yeah yeah hashtag me too I also use that and this is my story even though it is not true so yes you know being a human we have different kind of desires different kind of tendencies then eventually it can be used for our own stories or like they can use for something which is really happening with them and they want to bring that in front of the society in front of the people for self-awareness है आसी बहुत वार देख्यानाल जाने की हैं कि हैश्टेग मीटू मुहीम दिनाल तो काफी हद तक जब हम किसी जगह पर घूम रहे होता है तो हमें पता होता है कि किस हिसाब से ये एरिया कितना सेफ है कितना नहीं वैसे सेफटी इस इन आर होन हैंज, you know saying that we cannot wear, I mean talking about what we are wearing and then talking about how much are we safe or telling men basically that you know you should respect women and all that you know everything comes from within if you think that a woman is safe then the whole area is taken into a consideration thinking that IPS is safe नहीं है or ये सोचे कि एक नॉमल लड़की जो गाव में रही है वो सेफ नहीं है safety is all there in our heads if we are going somewhere and we are you know मतलब अगर हम अपना दिमाग ही सेट करके चलें कि हमें इस तरफ जाना है, इस जगर पर जाना है हमारा ये काम है and we are totally focused on that and we are doing it then it's fine but ये सोचना कि आप कितने सेफ हो वो जनरली नहीं नहीं पाता चलता कि कि हाँ अगर कि आप गुर्स और आप ऑना है because of their own activities, they are unsafe आप तो अप तो ये तो हूँ तो ऑप पोज़िए टो जाना है आइसे उनके ओपर प्वेस्टेंस करें जो दो पता लगदा है कि इना लड़किया नहीं और फिमल्स ने मिस्यूस की तफर एज़ चक्र देविच गई वाहर रियल स्टोरी जडीया है वह वह पिछे पहा दे लिया एक्छी आपाती है और वह सामने ने लगती है जिनको अप् होने का मन है तो I think you know हमारे genuinely हमारे conscience है हमारी मतब एक होती है अंदर से की what we are doing is right or wrong that is there in our conscience you know we get to know that we are on the right path or not so if MeToo is there for the women who actually want to show their story so that you know other people get aware of what is happening with them that should happen rather than people who are taking is taking this as an opportunity okay thank you so much so kudiyaan dinal galbat kiti इन्होंने बहुत सही गल कई कि हैस्टेग me too Mohim एक positive campaign है पर जेकर इन्हों सही सक्रात्मक तरीके दरा इस्तमाल कीता जावे पर जेकर आसी इन्हों इस तरीके दरा एक opportunity समझके आपने आपनों publicize करन वास्ते आपने आपनों footage लेन वास्ते पब्लिसिटी लेन वास्ते एदा इस्तमाल करांगे तैस चकर देवेच्छ ओ बहुत सारे केस रालिस्टिक केस जड़े ओधा जानगे जड़े उनना फिमेल्स ने आपनी पब्लिसिटी दे वास्ते यूज़ कर ले सो मीटू महिम दे दोनों पहलों जड़े सामने आरे ने पॉजिटिव वी नेगिटिव वी नौच वाना देनाल गाल बात करांगे फिल हाल रुक दया ह एक होड़ चोटी जड़े ब्रेक देली ब्रेक तो बाद एक वर फेर तोड़ा स्वागत है पंजाब बोल्दा दिवेच ते पंजाब बोल्दा दिवेच कुडियां बोल रहे हैं ने ओस हैश्टैग मीटू महिम देबारे जिसने पूरे देश देविच जड़ी इस विले पजड़ मचाई हुई है स्यासत वी जड़ी गर्माई हुई है इस मुहिम देवेच आरे ने बॉलीवर्द बहुत सारे दिगज़े इस दिले पेटे चाच चुके ने पर कुडियां की सोच देने के हैश्टैग मीटू महिम एक सपोर्ट सिस्टम है या फिर एक उपर्चु एक उपर्चुनिटी टूल वज़ों इस्तमाल किता चारे है खुडियां मलों एक्चुली जिवें कि अपनु पता है एवरी कॉइन हस्टु साइट दो साइट उन्दिया ने हर एक चीज दिया अगर आपा गाल करिये एक उपर्चुनिटी दिया अज कल जेड़े भी नेम् या पांट साल प्लान दी गाल है या दास साल कही ता पच्छी साल प्लान दी गाल चाहकरे ने ता ओधा मिनू लाग रहे कि अपर्चुनिटी वाली साइट है सेकिंड पॉइंट अगर आपा इंडस्ट्री देखिए इट्स ग्लामर वर्ल्ड एथे कुछ भी मतलब जबरस्ती नहीं हुंदा इस अल्वेज अमीच्यल अंडरस्टैंडिंग इस अल्वेज अमीच्यल कंसेंड मतलब एदेविच अपा एन देख सकते पर अगर आपा इन एक युनिवर्स्टी देविच अगर तो जी एक एननू हो गया कि गल्स नू फ्रीडम है या बॉइस मतलब जिनी इक्वैलिटी बॉइस नू एं फिरंदी ओन्नी गल्स नू भी मिल रही है बट एपॉइंट नहीं है गाजकल अगर वाई जा रहे है उनको इवी गल्ल इव टीज नहीं करूगी बट एक कोई गर्ल जा रही आठ वजे भी जा रही है तावी ओनों इव टीजिंग होगी ते मतलब अगर आप देखी कि हां इक गल्ले स्टाट किती उने अपनी हरास्मेंट अपनी करेज दिखाई अग्याई ते उने शूरू किती चीज ओं इंडिया देविचो एजड़ा इविल है गर्ल्स देना हरास्मेंट वाला या गर्ल्स देना गलत हुंदे जड़ा ओनूं फाइट कर सकी है अपा बहुत सारे केसे जमेना ने गाल किती कि कही पच्छी साल दस साल पुराने केसे विया तो की लगदा है कि ओ फिमिल्स अज त कर दूब अबहुत करने कोई अवाज ड़ी दोगा थे ओनना उनी वी अपना याय मिलेगा रइघ मतलब अगए त?. टेए और नधे करके ही अगे मघड़ी बहुत पुराने केसे जनलां बहुत कुछ गल्थ हो यहा फिर अगे हो रह यहा है मिले होगा ते उननों राइट होना थे मिले होगे ते मलब अगर काफी मुझ अपनी रिस्पेक्ट वपर सले की अगर नांटी परसंट पर इस प्रशन जो है और सब्सक्राइब काफी जगाते मतलब अपना फ्यूचर करिया कुछ भी जो भी नाम चाहे मतलब इक गलत वे इनाली लेके आना चांदिया ने कुछ गल्स ते बट वह काफी गलत भी कार रही है की नाम है हर्पित कर पिछले दिना तो काफी चर्चा दे वेचे कुडियां जनादना जिनसी शोषन होया है यह रास्मेंट हो यह ओ अपने आपनों अपना दर्द ब्यान का रही है तुसी की समझ दो कि मुहिम किनी कारगर है तो किनी का तक साबित हो रही है कारगरते मतलग की आज़टे में होई रहा है कम अना की गलत है चीज बट कुडियां वास्ते कुडियां दी सेफ्टी वास्ते अग्गे मतलग जी में केंदे के बंदेनों का दम शुकना जी जी में तो गोर्मेंट साइट तो भी बंदेनों हेल्प होनी चाही दी है वी एक जो भी रोकी जावे जी में केंदे की नाइट लेट नाइट तक कुडियां नोजी में बार जान दी है तो उन्हेंना काफी खुछ गलत हो जानता है यह चीज बारे होना चाही दा की नाम है तो जिंदर हैस्टेक मीटू मुहिम तो पिछले कुछ दिना तो चलिया है पर इस जी में हुन आज पहला चीज नहीं सीगे हैस्टेक हुनी मीटू आया ता ओही मिनना चलूगा दो मिनना चलेगा ओतो बाद लोगी पूल जानगी की सीगा हैस्टेक मीटू बट अग्गे भी कुडियानों ओसदा ही अपनी आवाज चुकत दिर्यानी चाही दे कि जो भी उन सारी मुहीम जान दिया सब कुछ आंदा है बट वह मिनने दो मिनने वाद किते तानों पता नहीं हुन दा कि जो किते गए सब कुछ एनने कोशन सारे पूछ देने बट सारे पूल जानने बाद वह चीज अग्य बदनी चाही दिया कई लोग कई महलावाई दा गलत इस्तमाल भी कर रही आने तो फिलहाल जड़ाए उपंजाब तो लेके देश-पार्दी सियासत वी जड़ीया उगर्माई होई है है हैश्टाइग मीटू मुहिम नो लेके एक गलता जरूर है कि हैश्टाइग मीटू मुहिम देनाल जिते कई लोकानों कई फिमिल्स नों प्लाटफॉर्म मिले आपनी आवाज रखन दा ओते ही जड़ाए एवी ज़रूरी हो जानदा है कि जिनने वी केस एदे जरीये आरे अपर्चुनिटी दे तौरते जरा एक टूल समझ के इनू वर्तिया जार्याए आज दे पंजाब ओलता दे विचे नाई काल फिर हाजर होंगे किसे नवे वीशे दे उपर करांगी गाल बात फिल हाल मैनू यानि अमरित विर्दी नो दे अजाजत साथ शिरा काल झाल